कल गोई जैसे ही बारिश रुकी वैसे ही भारते क्रिकेटर सूड कुमार यादव और बांगलादेश के शाकिब अलहसन के बीच होने वाली थी हाथापाई दोनों खिलाडी एक दूसरे के ऊपर करने जा रहे थे मारपी जी हाँ दोस्तों दिखाएंगे आगको पूरा वीडियो लेकिन उससे पहले भारत के लिए इस वीडियो पर एक लाइक जरूर करें चलिए बात करते हैं दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भारत और बांगलादेश के मैच के बारे में जहां मैच के दौरान कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर किसी भी भारते का खून खौल उठेगा दरसल विराट कोहली और रोहिट शर्मा वहाँ पर थोड़े खुसे में दिखे बात ही कुछ ऐसी थी बात ये थी कि सूर कुमार यादव और साकेब अलहसन कुछ आर्गुमेंट्स हो गया था मैच शुरू करने को लेकर जब बारिश हो रही थी तो बांगलादेश सोच रही थी कि DRS रूल के हिसाब से बांगलादेश की टीम मैच को जीत जाएगी बारिश रुख गई लेकिन बांगलादेश के कप्तान शाकिबल हसन मैच को थोड़ा देर बाद शुरू करना चाह रहे थे इस बात को लेकर अमपायर से जाकर वो भिड़ गए और गर्मी से बात करने लगे जिसके बाद सूरे कुमार यादव ने रुमाल से इशारा करते हो दिखाया कि बारिश रुक चुकी है और ग्राउन ठीक हो चुका है और अब मैच शुरू हो सकता है इस बात को लेकर शाकिबल हसन और सूरे कुमार यादव में तू तू मैमे होने लगी जिसको देखकर रुहिच शर्मा विराट कोहली भी घुस्से में आ गए और शाकिब का मज़ा लेने लगे फिलाल के लिए बस इतना ही आपको क्या लगता है क्या इस बार वर्ल्ड कप की चैंपियन भारती टीम बन पाएगिया नहीं अपनी डाय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं